जिहाद की अपील क्यों की जा रही है?
देखिए, ये वोट जिहाद की अपील इसलिए की गई है कि इनको लग रहा है कि ये हार रहे हैं चुनाव। पिछली बार बसपा और सपा का गठबंधन था, तब भी ये हारे थे और कई लाख वोटों से हारे थे। अब तो बसपा अलग है। ये कई
ठीक है, अपील क्यों, वोट जिहाद की अपील क्यों, क्या असर पड़ेगा इससे?
क्यों जिहाद के लिए घूम रहे हो? जिहाद का मतलब होता है संघर्ष। ये उर्दू का शब्द है जिहाद। वोटों के लिए
तो मारिया ने एक धर्म के लोगों के बीच जाकर कहती है कि वोट जिहाद करो, तो ये पता नहीं है कि मैसेज क्या देना चाहती है।
वोटों के लिए संघर्ष करो, वोट कम मत डालो, वोट 100% करो।
मतलब bjp के प्रत्याशी से अगर तुम सहानुभूति रखते हो तो ये शर्म की बात है। ये कहें एक धर्म के लोगों को भड़काएं, ये आपको ठीक लगता है?
क्या
एक धर्म के लोगों को भड़काएं ये ठीक लगता है?
जिहाद शब्द है, जिहाद का मतलब संघर्ष।
इसी जिहाद का नाम लेकर आतंकी भी इस देश में घुसाते हैं, इसी जिहाद का नाम लेकर आतंकी भी इस देश में घुसाते हैं।
देखिए, अभी 2 दिन पहले farrukhabad में समाजवादी पार्टी का एक कार्यक्रम था। इनके प्रदेश के उपाध्यक्ष हैं, उन्होंने आदरणीय नरेंद्र मोदी के लिए जो शब्दों का प्रयोग किया है वो वाकई में बहुत ही शर्मसार करने वाला है। उन्होंने देखिए, जो व्यक्ति 10 वर्ष मुख्यमंत्री रहा, प्रधानमंत्री रहा, जिसने शपथ ली सब नरेंद्र दामोदर दास मोदी, और उसके बावजूद भी इनके नेता कहते हैं उनके
देश को धर्म के नाम पर बांटने का काम congress ने किया, आज वोटों को बांटने का काम जिहाद के नाम।
वोट जिहाद की अपील क्यों, वोट जिहाद की अपील क्यों, आपको क्या लगता है?
देखिए, ये जिहाद की अपील बहुत खराब अपील है। क्या हम लोग मतदान करते, दान करते अपने मत का, और वो जिहाद कर रही हैं। हम लोग दो दान, कन्यादान करते, मतदान हम एक पर्व के रूप में मनाते हैं, और वो जिहाद सिखा रही है लोगों को।
तुष्टिकरण की राजनीति है ये।
तुष्टीकरण से जीतेंगे।
कोई 10 सालों में कोई इंटरव्यू नहीं आया। घबराए हुए इंडिया गठबंधन से मोदी जी और उनके पूरे नेता।
अरे तो मारिया ने बोला ना, ये सलमान खुर्शीद की भतीजी ने बोला ना, ये bjp के किसी नेता ने थोड़े ना।
farrukhabad आलू का गढ़ है, यहाँ पे 10 सालों से मुकेश राजपूत ने कोई काम नहीं किया गया।
भाई आप कहिए मुकेश राजपूत ने कोई काम नहीं किया, ठीक है, लेकिन मारिया क्यों कहने गई कि वोट जिहाद?
बेरोजगारी के मुद्दे पे, महंगाई के मुद्दे पे आइए।
भाई बिल्कुल आपकी
आज स्मृति ईरानी जी जो सिलेंडर लेके ऊपर बैठती थी ना,
ये बेहद शर्मनाक की बात है। farrukhabad के सांसद जी, एक जाता है विकलांग आदमी, उससे बोलते हैं कि अपना वोट देना हो तो मत दो, आपसे रुकते हैं, उसको चलाइए, उसको चलाइए।
पोलराइज 2014 से 24 आ गया पोलराइजेशन के ऊपर, राम के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर कंटिन्यू।
भाई बात आपकी ठीक है, लेकिन ये पोलराइजेशन का काम किसने किया? वोट जिहाद की अपील करना क्या पोलराइजेशन नहीं है?
बात कहने का मौका दीजिए। 2014 से 24 तक सेंट्रल गवर्नमेंट के माननीय प्रधानमंत्री जी के और इनके गृह मंत्री के कितने बयानात इस तरीके के आए। पोलराइजेशन
मेरे भाई आपकी बात ठीक है, आपकी बात ठीक है, तो मारिया ने भी पोलराइजेशन किया ना, फिर मारिया ने भी पोलराइजेशन किया ना।
बहुत गलत है, लेकिन सत्ताधारी दल ने क्या सिखाया है?
मैं पूछ रहा हूं कि वोट जिहाद की अपील करना पोलराइजेशन है कि नहीं
पोलराइजेशन है, सत्ताधारी दल है।
है ना? अरे तो मारिया सत्ताधारी दल की है,
देखिए विपक्ष में है, अगर उन्होंने,
तो मतलब विपक्ष पोलराइजेशन कर रहा है ना।
सुन लीजिए, मणिपुर के ऊपर।
जिहाद के ऊपर आपने कहा ये कि गलत कहा, ठीक है। अब मैं आपसे यही जानना चाहता हूँ कि वो भारत के लीडर, भारत के प्रधानमंत्री जी, भारत के भाजपा के शीर्ष नेतृत्व जब खुलेआम मंच से कहते हैं कि मैं मुसलमानों को भारत से हटा देंगे,
हटाने की बात नहीं, कभी प्रधानमंत्री ने हटाने की बात नहीं कही है। धर्म के आधार पर आरक्षण का विरोध किया है, नहीं कभी मुसलमानों को हटाने की बात नहीं कही है।
तेलंगाना हम मुसलमान
व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से मत चल, नहीं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी यूट्यूब से कभी देश नहीं, कभी किसी नेता ने किसी बिल्कुल बहाया है, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सबने खून बहाया है, लेकिन देश से मुसलमानों को हटाने की बात किसी ने नहीं कही है।
कर देंगे, मुसलमानों ने भी खून बहाया, मुसलमानों का विजय।
बिल्कुल गलत बात नहीं, बिल्कुल गलत बात नहीं है। मंच से कोई भी गलत बात स्वीकार नहीं होगी। कभी देश के प्रधानमंत्री या किसी भी नेता ने इस देश से मुसलमानों को हटाने की बात नहीं कही है। इस देश के मुसलमान भी इस देश के उतने ही नागरिक हैं जितने दूसरे धर्म के लोग। लेकिन मैं मंच से शुरू करता हूं और जितेंद्र सिंह यादव जी पहला सवाल आपसे है, शांति रखेंगे। जितेंद्र सिंह यादव जी पहला सवाल आपसे है, farrukhabad में मारिया अगर कहती है कि वोट जिहाद करो तो क्या यह ध्रुवीकरण की राजनीति नहीं है? एक धर्म के लोगों को भड़काना नहीं है?
देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि जिहाद का मतलब समझना होगा, गलत मतलब निकाल के जो चुनाव के मुद्दे हैं उनको भटकाना नहीं चाहिए। हम यहाँ पर इसलिए आए हैं कि farrukhabad में पिछले 10 सालों में क्या हुआ, देश में पिछले 10 सालों में क्या हुआ, बहस उसकी होनी चाहिए। हम मंदिर मस्जिद के लिए यहाँ पर नहीं आए हुए हैं।
तो भाई जितेंद्र यादव जी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बहस इस बात की होनी। मारिया को 10 साल में कोई काम नहीं हुआ, मुकेश राजपूत की क्या कमियां उजागर करनी चाहिए थी, वोट जिहाद की अपील करने की जरूरत ही नहीं थी फिर तो।
नहीं तो देखिए जिहाद उर्दू और अरबी शब्द है, उसका मतलब समझिए क्या है।
हाँ
जिहाद का मतलब है कि संघर्ष, और आप अपने हिसाब से दाल रोटी तो हम बोलेंगे ना, हम भाषा को कैसे वो करेंगे?
अच्छा, अरे भाई दाल नहीं, आप यही जस्टिफाई कर रहे हैं। चलिए चलिए सतपाल सिंह जी ये जिहाद शब्द को जस्टिफाई कर रहे हैं और कह रहे हैं बिल्कुल ठीक है भाई, कोई तुष्टिकरण नहीं हो रहा इससे।
बिल्कुल तुष्टिकरण नहीं हो रहा है। जिहाद का मतलब है संघर्ष,
ठीक, सिंह जी को जवाब, सतपाल सिंह जी बोलिए।
और नहीं है तो आप डिक्शनरी देख के खोल के देख लीजिए, कोई हम नहीं कह रहे हैं, आप गूगल करके देख लीजिए।
ठीक है चलिए, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक, अच्छा ठीक है, ठीक है, चलिए चलिए, ठीक है, चलिए बोलिए सतपाल जी।
अगर जिहाद का अर्थ गलत है तो हम माफी मांग रहे हैं, और सही है तो हम कायम हैं।
जिस समय इस जिहाद शब्द का प्रयोग किया गया, उससे तो यही लगा कि एक धर्म को इकट्ठा होकर और भारतीय जनता पार्टी और देश के खिलाफ संघर्ष करने के लिए उनको प्रेरित करने का काम किया गया। निश्चित रूप से उसको राष्ट्रभक्ति नहीं कह सकते। ये बात ठीक है कि जिहाद का मतलब संघर्ष होता है, लेकिन संघर्ष इस देश के खिलाफ नहीं करना है। संघर्ष आप लोगों के खिलाफ कर सकते हैं, लेकिन देश के खिलाफ संघर्ष करने की बात होती है तो गलत है।
ठीक ठीक है, शकुंतला गौतम जी रुकिए, शकुंतला गौतम जी, सलमान
और इसलिए नरेंद्र मोदी जी ने कभी ये नहीं कहा।
खुर्शीद जब बाटला हाउस एनकाउंटर के बाद, आपको सुनाई देगी मेरी आवाज, ठीक है शकुंतला जी, जब बाटला हाउस एनकाउंटर हुआ था तभी सलमान खुर्शीद ने क्या कहा था उस पर भी विवाद हुआ। congress पार्टी के दर्जन भर नेताओं के बयान ऐसे हैं जो एंटी हिंदू स्टेटमेंट है, उसी से प्रेरित होकर मारिया ये बयान दे रही है।
नहीं, मारिया जी ने अगर जो भी बयान दिया है तो उन्होंने अपनी कौम को इकट्ठा करने के लिए कहा है, और कुछ थोड़ी कहा है।
अच्छा, हाँ, नहीं चल, हाँ।
नहीं, आप बताइए ना, क्यों ये क्या बात हुई? उसका संघर्ष होता है, वो संघर्ष आज का मतलब संघर्ष होता है। आपको अरबी नहीं आती, आपको बिल्कुल अरबी नहीं आती, आपको बिल्कुल अरबी नहीं आती। हमें सब पता है जहाज का मतलब होता है संघर्ष करना। आपको बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
नहीं चलिए, एक शकुंतला जी एक सवाल आ रहा है और लोग पूछ रहे हैं कि कौम इकट्ठा करने की बात है, कल को कोई हिंदू उठकर खड़ा होगा कहेगा कौम इकट्ठा कर रहे हैं, कोई सिख खड़ा होगा कि कौम इकट्ठा कर रहे हैं, तो देश बड़ा है कि कौम, लोग सवाल पूछ रहे हैं।
जी नहीं नहीं, आप मेरी बात सुनिए, आप मेरी बात सुनिए। 10 साल से मोदी सरकार है, 10 साल से मुकेश राजपूत देश में है और कुछ भी काम नहीं किया farrukhabad के अंदर, कोई काम नहीं किया, सिर्फ कुछ भी कोई काम नहीं किया, कोई भी काम नहीं किया, कोई भी काम नहीं किया, कुछ भी काम नहीं
नहीं, मैं लोगों के बीच जा रहा हूं। ये सवाल बड़ा है, ये सवाल बड़ा है, देश बड़ा या कौम?
congress के लोग ये बताएं, देश बड़ा या धर्म?
किया।
देश बड़ा, धर्म के नाम पर वोट मांग रहे हैं आप लोग, शर्म आनी चाहिए आप लोगों को।
देश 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 बड़ा है, देश बड़ा है,
शहीद हुए, congress के दो दो लोग शहीद हुए, bjp का कोई भी एक कैंडिडेट शहीद हुआ हो हमें बताए, bjp का एक भी कैंडिडेट देश के प्रति शहीद हुआ हो बताए।
देश बड़ा है, देश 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 बड़ा है। देश के लिए वोट मांगा तो क्या मांगा, गलत नहीं कहा।
ये कौन सी पैमाना है भाई? ये कौन सा पैमाना है? ये कौन सा पैमाना है?
हमें तो सपा चाहिए, किसी ने कुछ नहीं दिया।
हम हिंदुस्तानी मजहब में भेद नहीं करते, जिस थाली में खाते उसमें छेद नहीं करते। हमारा हुक्का पानी बंद होगा। मुकेश राजपूत ने मुस्लिम को लेकर के बैठक करी और मारिया जी कहते हुक्का पानी बंद कर दिया जाएगा। ये कहा कि?
बिल्कुल ठीक बात है। ये सवाल तो पूछा जाएगा जितेंद्र जी कि मारिया कह रही है कि अगर bjp को वोट दे दिया तो हुक्का पानी बंद कर देंगे। इस तरीके से आप लोगों का गठबंधन वोट मांगेगा क्या? रुकिए, अगर farrukhabad के मुसलमान bjp को वोट दे दिए तो उसका हुक्का पानी बंद करवा देगा गठबंधन?
देखिए अपने।